आप लोग अक्सर सुनते होंगे मुक्त व्यापार समझौते के बारे में, Free Trade Agreement के बारे में, FTA के बारे में। और खबरों में आप लोग देखते रहे रहते होंगे कि कभी ब्रिटेन से मुक्त व्यापार समझौते की बात होने लगती है, कभी आप देखते हैं ऑस्ट्रेलिया से बात चलती है, कनाडा से बात चलती है। और अभी हाल ही में इस कारण से ये शब्द चर्चा में है क्योंकि जीसीसी यानी कि जिसे आप लोग खाड़ी के जो सहयोग परिषद देश है ना, अरब सागर राज्यों की बात हो रही है, खाड़ी सहयोग परिषद की, तो उससे भी मुक्त व्यापार समझौते की बात चल रही है। और ये मुक्त व्यापार समझौता अगर दो देशों या दो से अधिक देशों के बीच हो जाता है तो इससे फायदा क्या होता है? तो आपको बता दूं कि Free Trade Agreement एक मुक्त व्यापार समझौता दो या दो से अधिक देशों के बीच आयात और निर्यात की बाधाओं को कम करने के लिए एक समझौता किया जा सक जाता है। आयात मतलब हम लोग खरीद रहे हैं कुछ लोग, निर्यात मतलब हम लोग बेच रहे हैं। और एक मुक्त व्यापार नीति के तहत वस्तुओं और सेवाओं को अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर बहुत कम या फिर बिना किसी सरकारी टैरिफ, कोटा, सब्सिडी या उनके विनियमन को बाधित करने के लिए खरीदा और बेचा जा सकता है। और इससे क्या रहता है कि एक तरह से आप देखिए कि व्यापार को बढ़ोतरी होती है, व्यापार की आसानी होती है व्यापार करने में, तो उसी की बात हो रही है। अब जीसीसी की बात हुई है तो इसके बारे में बता देता हूं, खाड़ी सहयोग परिषद के बारे में। और एक क्षेत्रीय अंतर सरकारी राजनीतिक और आर्थिक संगठन है। संघ में आप देखेंगे Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arab और संयुक्त अरब अमीरात आप, अमीरात आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहीं से आप लोग देख लीजिए, यहाँ आप देखेंगे कि इसमें आपका कुवैत हो गया, उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ आप लोग देखिए ये कुवैत है, उसके बाद आप देखेंगे कि ओमान यहीं आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये आप देखेंगे ओमान है, ओमान के बाद आप देखेंगे सऊदी अरब हो गया, ये संयुक्त अरब अमीरात हो गया ये, और यहीं आप लोगों को कतर देखने को मिल जाएगा। और इसका मुख्यालय अगर आप देखें तो रियाद सऊदी अरब में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना की हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 25 मई 1981 में हुई थी। और इसमें छह देश आप लोग देखने को मिलते हैं, बहरीन, बहरीन यही है आप देखेंगे, कुवैत, ओमान, कतर और सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात की बात हो रही है। ठीक है, तो भारत और खाड़ी सहयोग परिषद मुक्त व्यापार समझौते को आगे बढ़ाने और वार्ता को फिर से शुरू करने पर सहमत हुए। और जीसीसी में छह देशों, जिसमें आप देखते हैं, आपको बता चुका हूँ, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, कतर, कुवैत, ओमान, बहरीन इस संघ में शामिल हैं। और इस परिषद के सदस्य भारत के सबसे बड़े व्यापार व्यापारिक भागीदार भी हैं और बहुत सारे भारतीय भी आप देखेंगे यहाँ रहते हैं लोग, ठीक है। यहीं आप लोग देखते हैं कि ये आपकी फारस की खाड़ी है, ओमान की खाड़ी है, ये अरब सागर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। खाड़ी क्षेत्र का भारत के लिए क्या महत्व है? तो भारत और ईरान के मध्य सदियों से अच्छे संबंध रहे हैं, इतिहास में आप लोग पढ़ते होंगे। जबकि प्राकृतिक गैस समृद्ध राष्ट्र कतर इस क्षेत्र में भारत के सबसे करीबी सहयोगियों में से एक है। अधिकांश खाड़ी देशों के साथ भारत के अच्छे संबंध रहे हैं और इन संबंधों को दो सबसे महत्वपूर्ण कारण तेल और गैस तथा व्यापार है। हमारे पास कच्चा तेल यानी कि पेट्रोल डीजल आप लोग देखते हैं ना, हम लोग आत्मनिर्भर नहीं है, हम लोग कच्चा माल खरीदते हैं, कच्चा तेल बाहरी देशों से खरीदते हैं। पेट भारत की कुल प्राकृतिक गैस आयात में कतर का हिस्सा इकतालीस परसेंट है। दो अन्य कारण भी है इसमें, खाड़ी देशों में भारत कर, में काम भा, काम करने वाले भारतीयों की बड़ी संख्या है और उनके द्वारा अपने घर भेजे जाने वाले प्रेषित धन, क्योंकि आप देखिए भारतीय वहाँ काम कर रहे होंगे तो पैसा भी तो अपने देश भेजते होंगे ना, उसी की बात हो रही है। और भारतीय रिजर्व Bank की अगर हम लोग बात करें तो एक शोध पत्र के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में संयुक्त अरब अमीरात से भारत में प्रेषित धन 15.40 बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जो भारत की कुल आवक प्रेषक का 18% था। और आरबीआई की बात करें तो रिजर्व Bank ऑफ India हमारी केंद्रीय Bank है, बैंकों का Bank भी आप लोग इसे कहते हैं। एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को मुंबई में देखने को मिलेगा, एक अप्रैल 1935 याद रखिएगा। भारत और जीसीसी व्यापार संबंधों की स्थिति की बात करें तो जीसीसी सदस्य देशों के लिए भारत का निर्यात 2020-21 के 27.8 बिलियन अमेरिकी डॉलर के मुकाबले 2021-22 में अंठावन दशमलव छब्बीस बढ़कर लगभग 44 बिलियन अमेरिकी डॉलर का हो गया है। और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अधिकतर आप देखते हैं कि डॉलर में ही होता है। वस्तुओं का द्विपक्षीय व्यापार वर्ष 2020-21 के सत्तासी दशमलव चार बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2021-22 में एक सौ चौवन दशमलव तिहत्तर बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। वर्ष 2020-21-22 में दोनों क्षेत्रों के बीच सेवा व्यापार लगभग 14 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था और जिसमें कुल निर्यात 5.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था और आयात 8.3 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था। जीसीसी देश भारत के तेल आयात में लगभग 35% और गैस आयात में लगभग सत्तर परसेंट योगदान करते हैं। और 2021 से 22 में जीसीसी से भारत का कुल कच्चे तेल का आयात लगभग 48 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था, जबकि वर्ष 2021-22 में आप देखेंगे एल एन जी और एलपीजी का आयात लगभग 21 बिलियन अमेरिकी डॉलर का था। तो हम लोग काफ़ी हद तक इन पर निर्भर हैं तेल के लिए, प्राकृतिक गैस के लिए। अन्य देशों के साथ भी व्यापारिक समझौते हुए हैं हमारे, और इसमें आप देखेंगे भारत ऑस्ट्रेलिया व्यापार समझौता। हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई संसद ने भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते को मंजूरी दी है। यह पहला मुफ्त व्यापार समझौता है जिसे भारत ने एक दशक से अधिक समय के बाद एक प्रमुख विकसित देश के साथ हस्ताक्षरित किया है। और इस समझौते में दो देशों, दो मित्र देशों के बीच द्विपक्षीय आर्थिक और वाणिज्यिक संबंधों के संपूर्ण क्षेत्र में सहयोग शामिल है। और भारत-यूरोपीय संघ FTA, और इसमें आप देखेंगे भारत-यूरोपीय संघ ने आठ साल के अंतराल के बाद 2021 की शुरुआत में वस्तु और सेवाओं के संदर्भ में फिर से FTA वार्ता शुरू की है। और दोनों क्षेत्रों का उद्देश्य FTA के समानांतर निवेश और भौगोलिक संकेतों में समझौते पर काम करना है। भारतीय यूरोपीय संघ FTA वार्ता का तीसरा दौर इस साल के अंत में दिल्ली में शुरू होगा। भारत-ब्रिटेन FTA, तो अगले कुछ महीनों में भारत और यूनाइटेड किंगडम मुक्त व्यापार समझौते पर बातचीत शुरू होगी। और एजेंडे में फार्मा कंपनियों द्वारा निरंतर पेटेंट विस्तार के खिलाफ पेटेंट व्यवस्था हासिल करना और प्रस्तावित FTA के तहत इस क्षेत्र में आसान कार्य वीजा के साथ साथ भारतीय फिल्मों तक पहुंच की मांग करना है। भारत-संयुक्त अरब अमीरात CEPA, भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच व्यापारिक आर्थिक साझेदारी समझौता आप देखेंगे एक मई 2022 से लागू हुआ है। और CEPA दोनों देशों के बीच व्यापार को प्रोत्साहित करने और इसमें सुधार के लिए एक संस्थागत तंत्र प्रदान करता है। भारत-कनाडा अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि कनाडा पहले विदेशी निवेश CEPA निवेश विदेशी निवेश संवर्धन संरक्षण समझौते और CEPA पर बातचीत कर को आगे बढ़ने के लिए काम कर रहा था। और अगस्त 2020 में 2022 में आप देखेंगे कि भारत और कनाडा ने इस बात की पुष्टि की कि प्रारंभिक प्रगति व्यापार समझौते को सुरक्षित करने के लिए चौथे दौर की बात आयोजित करेंगे, जो एक व्यापार भा, आर्थिक भागीदारी समझौते तक पहुंचने के लिए एक मध्यवर्ती कदम है। तो यही फायदे रहते हैं, इसलिए आप देखते हैं कि मुफ्त व्यापार समझौते की बात होती रहती है कि आसानी से दोनों देशों के बीच या दो से अधिक देशों के बीच व्यापार बना रहे। तो इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है इनसे भी।